और इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, pm modi ने Zelenskyy से बात भी की। इस वक्त की बड़ी खबर, pm modi और Zelenskyy की फोन पर बातचीत हुई। दोनों नेताओं में 35 मिनट तक की बातचीत हुई है। Zelenskyy यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं। सूत्रों के हवाले से बहुत बड़ी खबर, जहां पर Zelenskyy की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बातचीत हुई है। पीएम ने बातचीत की कोशिश की, तारीफ की। पुतिन से भी बात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो दोनों ही नेताओं से इस वक्त बात कर रहे हैं। Zelenskyy से तो प्रधानमंत्री मोदी की बातचीत हो ही गई है, लेकिन साथ साथ आज पुतिन से भी फोन पर बात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और दोनों नेताओं यानी कि Zelenskyy और प्रधानमंत्री मोदी के बीच में 35 मिनट की बातचीत हुई है। और बातचीत में उन्होंने उम्मीद यही की जा रही है कि शांति से समाधान निकाला जाए, इसी पर फोकस जरूर किया होगा, क्योंकि लगातार यूक्रेन में हालात बिगड़ते जा रहे हैं। तो ऐसे में pm modi की Zelenskyy के साथ बातचीत को बेहद अहम तरीके से देखा जा रहा है। और पुतिन से भी आज वो बात करेंगे, रूस के राष्ट्रपति पुतिन से भी उनकी आज बातचीत होने वाली है। और पुतिन से भी बातचीत करने के बाद क्या कुछ किया जाता है, उसके बाद तीसरे दौर की बातचीत भी रूस और यूक्रेन के बीच में होगी। तो ऐसे में लगातार कई ऐसे बड़े विश्व नेता थे जो चाहते भी थे कि pm modi अब बीच में आए और वो बोले, बातचीत करें Zelenskyy से और पुतिन से, दोनों को समझाने की कोशिश उनकी ओर से हो ताकि शांति बने, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बड़ा चेहरा है, बड़े विश्व नेता हैं, वर्ल्ड लीडर के तौर पर उनको सभी फॉलो भी करते हैं, देखते भी आए हैं।
यूरोप को पुतिन की धमकी, रूस पर यूक्रेन की दहाड़, झुकने को नहीं कोई तैयार। महायुद्ध में Zelenskyy का ज्वालामुखी। यूक्रेन के साथ युद्ध में रूसी कहर का असर है कि यूक्रेन के ज्यादातर शहरों में तबाही मची है। हर तरफ सिर्फ आग ही आग दिखाई दे रही है, धुआं ही धुआं उठता दिखाई दे रहा है और चारों तरफ बर्बादी के निशान हैं। लेकिन ये कहानी सिर्फ जमीन से लेकर आसमान तक हो रही जंग की नहीं है, ये कहानी सब कुछ गंवा देने और मिटा देने की भी है।
ये कहानी किसी के जीत जाने या हार जाने की ही नहीं है। ये कहानी हर बीतते दिन के साथ यूक्रेन के राष्ट्रपति Volodymyr Zelenskyy के बढ़ते जोश और जज्बे की है, जिसके ज्वालामुखी के लावे की तपिश ने रूस के राष्ट्रपति का भी पसीना निकाल दिया है। और यही वजह है कि खुद के मुकाबले एक कमजोर मुल्क पर जीत के लिए पुतिन को न सिर्फ बार बार रणनीतियां बदलनी पड़ रही है, बल्कि जल्द ही यूक्रेन के शहरों पर कब्जा कर लेने के दावों की मियाद भी बढ़ती जा रही है। हालात ये हैं कि रूस बम बरसाता है तो यूक्रेन करारा जवाब देता है, रूस मिसाइल हमला करता है तो यूक्रेन भी मिसाइल से जवाब देता है, रूस सैनिकों को मारता है तो यूक्रेन भी रूसी सैनिकों को मात देता है, रूस धमकी देता है तो यूक्रेन भी दहाड़ता दिखता है। और इन सब के पीछे है यूक्रेन के राष्ट्रपति Volodymyr Zelenskyy. कॉमेडियन से राष्ट्रपति बने ज़ेलेंस्की में जोश इतना कूट कूट कर भरा है, शायद इसका अनुमान भी रूसी राष्ट्रपति पुतिन को नहीं रहा होगा। रूस के खिलाफ Volodymyr Zelenskyy के इस जोश का ही असर है कि पहली बार यूक्रेन एक साथ खड़ा दिख रहा है।